नमस्कार दोस्तों सवागत है आपके अपने यूटूब जनल स्टड़ी विजन तोस पर मैं हुदी पक्सान वंसर और आप देख रहे हैं स्टड़ी विजन तोस आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रैक्टिस सेट नमबर 49 यहरी अनापलिस ग्राउंस्टीव कैनल पटवा सब इंस्पेक्टर जनल महिला सुपर्वाइजर इन सभी बरतियों के लिए आपके लिए चलाए जा रहे हैं इससे पहले हम 48 प्रैक्टिस एट करें जिनका लिंक आपको डिस्क्रेशन में मिल जाएगा जाए जाके चैक आउट कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए अर्याना क्लास में जोने अच्छा परफॉर्मेंस किया था अच्छे कोमेंट की थी उनके नाम में आपको बता देता हूं सबसे पहले हैं पूजा दारिवाल जी उसके बाद परविन कुमार जी रवी कुमार जी सुंदर सिंग जी और बहुत सारे बच्चों ने कोमेंट किये थे जो अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस कर लें अरे 96 में यूनिनिस्ट दल को लोग प्रिय बनाने हित्तू चोदरी छोटराम ने जोरदार भियान चलाया प्रदेश में इसे किस नाम से पुकारा जाता था तो ज सब्सक्राइब किस दल से समद्दित थे यूनिस्ट दल से समद्दित थे और हर्याना में किसानों के मसिया भी रहे हैं नेक्स्ट क्यूशन लेंगे कि ऐसे हो गांदोलन में हर्याना के पानिपत में अक्टूबर 1920 को पहली सबा का आयोजन किसने किया था किसने करवाय था लाला लाजपत्राय ने किसने किसने किरा था लाला लाजपत्राय ने करनोल का जो छेतर था उससे उन्होंने 18 सस्ता उनकी करांती में भाग लिया था लेकिन जो अंग्रजों के साथ उनका मुकाबला जो जिस्थान पर हुआ था जो प्रटिकुलर जो प्लेस था वो नसीरपूर था भई कई बार ये नसीब पूर भी लिखाता है नसीब बै ये वड़ा बै नसीब पूर तो इसका राइट अंसर डी रहेगा भई नेक्स्ट क्वेशन लेंगे निमन में से कोन सा कथन सही है पाला कथन है वारा अरियाना चोड़े डिग्री 27 डिग Cong Hungarian डिग्री 5 से 27 डिग्रे 5 पूरबी देशांतर पर स्थित है इसका मतलब है कि अरियाना का जो देशांतरी विश्थार है वो चोड़े डि pand चेांथ आफिज देगार्ट 7-8 तक है तो ये बिलकुल सभी बात है सफरी हे के शिवालिक पाड़ी रियोना के देखम में आती हैं तो शिवालिक की पाड़ी का हने आती हैं ये मिव क्यों कि ये मारी उत्तरपूर वी भाग में आती है तो यह गलत हो घ्रिक और हमारी अरावली प्रवत रांख्राका भाग है विसका यह चल entitled एक केवल एक पैला के सांग सकते हैं बढ़ाना पर प्राचिन काल में किसका बहुल्यता यानि कि ज़्यादा जंशंह दें कि थी थी बटियाना नामक जो बaid है उस पर बढ़ाचिन काल में किस का बहु ले रहा है किस की संद्सक्राइब राजपुतों की रह Debat经re Real Ad Part Z कि तोसाम की पाड़ी अवस्तित है तोसाम की पाड़ी कहां पर अवस्तित है बैस नहोंगरत सो थे ponieważ ज़िलित एक तहसिल है कि और यह टोगम कि पाड़े लिए को मिश्पेल्ट तोसाम कि पाड़े यह मिश्पेल्ट है थोसाम जो पाड़े हो पुब यॉप बेवाणी जिले की तैसिल है तोसाम और वहीं पर तोसाम की पाड़ी स्थित है नेक्स्ट क्योशन लेंगे निमन सभी का आउत्तरन सिवालिक परवत मालाओं से हुआ है केवल छोड़ कर यानि कि जो बाकी सभी जो नदिया है वो सिवालिक की परवत मालाओं से निकली है लेकिन एक नदिश में परवत मालाओं से नहीं निकली है तो कहां से निकली है वो यमना नदिय है यमनोत्री से निकली है बाकी घगर मारकंडा और टांगरी जो नदिया है यह हमारी सारी की सा नदिया है यह से वालिक प्रवतमाला से निकली हुई है इंदोरी पाड़ी स्तित है इंदोरी पाड़ी कहां पर स्तित है वई कि इंदोर में स्तित है वई इंदोर में और इंदोर हमारा कहां पर है मेवात में इंपोर्टेंट क्यूशन है और इंदोर नदी इंदोर से निकलती है ठीक है इंपोर्टेंट क्यूशन है याद रखीगा नेक्स्ट क्यूशन लेंगे हर्याना के दक्षिन पस्ची में स्थित है दक्षिन में और पह्ची में यन्गी पह्ची में उन्म ये और मारे राज़त्ताण लगता है और मारे राज़त्ता है जो बर्ड का मैदान होता है उसे स्ठानी बासा में नली या बेट कहते हैं अर यानका सरवाधिक गरम्मा सबसे जुग गरमी वाला महिना उत्ता है वो अर यानके अंदर उत्ता मैई का महिना उत्ता मैई का महिना और सरवाधिक जोठंडा महिना उत्ता वो कोणशा उत्ता है यानके अंदर उत्ता जन्नुवरी जनवरी सबसे ठंडा और मई सबसे गरम दोनों important है याद रखीएगा अर्याना का सरवादी गरम जिला सबसे ज्यादा गरमी कहा पड़ती है हिसार में पड़ती है mobile सबसे ठंडा जिला यहाँ गरमी भी पड़ती और ठंड भी ज्यादा पड़ती है गर्मियों में गर्मिया दिख पड़ती है और ठंड के टाइम पर ठंड ज्यादा पड़ती है सर्दियों में नेक्स्ट क्योंसन लेंगे रज्जे का कौनसा बाग रेतिलह भासे है क्य już रफिदलो lav is रहाई है मुद्धा चेतर शार्प्र जादा है वह कुनसा भाग है दक्सनी भाग है कि बिर फिदफीज९ रफिण पूरवी बाग वह ही नेक्स्ट क्योंसंने मारा क्या रहेगा किस मर्दा में दालों की खेती अच्छी होती है तो किस प्रगार की मर्दा में दालों की जो खेती की जाती हो सबसे अच्छी होती है वो होती है अती हलकी मर्दा में जो हलकी मर्दा होती है इसमें दाल वगिरा की जो खेती होती है वो अच्छी होती है तो यह उती है 40 cm से लेकर 60 cm तक और अगर अग्जयाम में एक्जेक्ट पूछे तो यह उती है पंताड़ेस सेंटीमेटर जो वारसिक वर्षा हमारी 45 cm है या तो इसके बीच में होगी अग्जेक्ट है तो यह होगी या दर्खी का है इंप्पोर्टेंट किस्टन कही अर्याना कि किस बाग में शर्वादिक वर्षा उती है अंगलबारी 2017 के एक्जाम में अबहा है कि सर्वादी वर्षा अमजेगर कर्ज भी चुके हैं वैसे जो मारा सिवालिक का बाग है उत्तरपूर्वी भाग में सबसे ज्यादा वर्षा होती है सबसे कम जो वर्षा होती है वो दक्षनी बाग में या दक्षन पस्चिमी बाग में सबसे कम वर्षा होती है हमारे यह इस बाग में सबसे कम और इस बाग में सबसे ज्यादा वर्षा होती है नेक्स्ट कुशन लेंगे अरियाना का सबसे सुस्क छेतर है सुसक चेतर का मलब जहां पर बारिस कमोती है टिल्ले वगर्या जादा है तो वह है मारा मेंदरगड का चेतर वह जो कि दक्षनि भाग में पड़ता है हरियना की इमपोर्टेंट की सन है वह हरियना में सीत काल में उस्त तापमान रहता है यानि कि सर्दियों के मौसम में जो उस्त तापमान रहता हूँ हमारा कितना रहता है 12 डिगरी सेल्सियस और जो गरिसम काल में रहता हूँ उस्त तापमान वो रहता हमारा 35 डिगरी सेल्सियस दोनों इंपोर्टेंट है कभी भी कौन सा भी पुछा जा सकता है ब्ल्यू बर्ड जील का स्थित है तो ब्ल्यू बर्ड जील जो हमारी हिसार जीले के अंदर स्थित है ब्ल्यू बर्ड जील का स्थित है हिसार में ठीक है फर्दावाद में हमारी बढखल जील स्थित है अर्याना की सबसे पुराणी नहर है अर्याना की सबसे प्राची नहर कुण सी है तो ये मारी है पस्चिमी यमना नहर पस्चिमी यमना नहर हमारी सबसे प्राची नहर है नेक्स्ट क्वेशन लेंगे अल बरुनी के प्राचीन पुस्तक किताब उलहिंद में किस जील का उल्लेख है तो ये ब्रम स्रोवर का उल्लेख है जो कि कुरुक्चेतर में है किस पुस्तक में ब्रम स्रोवर जील का उल्लेख है अल बरुनी के पुस्तक में है किताब उलहिंद में है इंपोर्टेंट क्योशन है भाई, PGT 2016 में आया भाई, आगे भी आने की पूरी-पूरी संभावना है, साथ-साथ आप भी कोमेंट करने ही, बहुत अच्छी बात है, आपने ये क्योशन किया, गिद्ध संद्रक्षन एंपर जनुन केंदर हरिया नामिक की स्थान पर है, तो ग हरियाना के कलेसर जंगल में कौन से पेड़ों के अधिकता है, तो कलेसर के जो पेड़े हैं, वहापर साल के वरिक्स के अधिकता है, साल के वरिक्स दोते हैं, साल की लकडी जोती हूँ, बहुत मजबूत होती है, बहुत अच्छी होती है, पहले जब लकडी के मकान बनाते थे लकड़ी की का यूज करते थे चतों वगेरा में तो साल की लगड़ी का बहुत ज़्यादा प्रियोग के जाता था कि वन स्थीती रिपोर्ट 2017 के अनुसार सरवाधिक वन शेत्र में वर्दी परतिसात दर्ज की गई है तो फ्रीदावाध में की गई है बई फ्रीदावाध में 2017 की रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा वन सेत्र के परतिसात में बढ़े बहुत है यांग या येधी बढ़ा है परतिसात के हिशाब से ठीक है नैक्स्ट क्यूसन लेंगे हिसार उद्यान इरन उद्ध्यान राज्य के किस जिले में है तो इरन उद्ध्यान जो है इसार जिले में है या फिर यह पूछ सकते हैं इसार में कौन सा उद्ध्यान है तो इरन उद्ध्यान है इरन उद्ध्यान एक और भी है वह हमारा महम में है महम कहां पर पढ़ता है महम हमारा रोहत्तक में बढ़ता है अरो तक में इंपोर्टेंट किसे नहीं याद रखी गा आज की क्लास में इतना ही क्लास आपको कैसी लगी कोमेंट करके बताएं यह क्लास आपकी रेगुलर रहेंगी और हर यह नजी क्लास आपको हर रोज सुबह साथ बज़े मिल जाया करेगी और इंगलिस की क्लास जो चल रही है केडिसर की आप उनको बहुत प्यार दे रहे हैं ऐसे अपना प्यार बनाए रखें आपका अपकी बार एचसेसी का अग्जाम जरूर कलीर हो जाएगा क्योंकि बहुत सारे बच्चें जनें इंगलिस नहीं नहीं आती हो रह जाते हैं और बहुत से टीचर ले भी रहे हैं तो वहीं उसी लेवल की इंगलिस आपको फ्री दी जा रही है अपना प्यार बनाए रखें चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जो ही नोटिफिकेशन आए क्लास देख ले उसके नोट्स बनाए और आपके एक्जियाम्स के लिए आपको सुबकामनाई तैरी करते रहें धन्यवाद जैहिन जैवारत अपना ध्यान रखें